हाय गाइस, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Redmi Note 5 Pro के Xiaomi EU के लेटेस्ट Android 11 के अपडेट के बारे में। और यहाँ पे जो है हमें काफ़ी कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा इस अपडेट में, तो उसके बारे में हम बात करेंगे वीडियो में। साथ साथ यहाँ पे परफॉर्मेंस पिछले अपडेट के मुकाबले कैसी हुई, क्योंकि पिछले अपडेट में थोड़ी सी लैगिंग आपको गेमिंग में देखने को मिल रही थी, लेकिन यहाँ पे हमें इस अपडेट में कैसी है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर दीजिए, ताकि जब भी मैं अगली वीडियो अपलोड करूँ आप सभी को नोटिफिकेशन मिल जाए। और साथ साथ आप Comment करके ये भी बता देना कि डेविल वाला जो MIUI 12.5 का रोम आया है, ट्वेल्व पॉइंट मतलब MIUI 12 का, तो उसका जो है वीडियो आज शाम तक मतलब मैं करके, अगर आप चाहोगे तो शाम तक जो है करके दे दूंगा, रात तक में मतलब कंप्लीट। तो आप जो है Comment करके बता देना इसके बारे में भी। तो चलिए वीडियो हम यहाँ पे फिलहाल स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें अबाउट फ़ोन के अंदर, तो यहाँ पे हमारा Xiaomi EU का 21.3.10 जो कि Android 11 का पोर्ट रोम मिल जाता है। और स्पेसिफिकेशन तो फिलहाल जिससे पोर्ट किया गया उसी के देखने को मिलता है यहाँ पे डिटेल्स में। एंड हमारा जो ओवरक्लॉक्ड है 2.46 ओरिजिनल आपको मिलता है, जो कि यहाँ पे फिलहाल 2.0 है, जो कि ओरिजिनल 2.46 Android 11 मिलता है। सिक्योरिटी पैच 1 मार्च 2021 का है। और इस बार आपका कर्नल यहाँ पे जो है मून लाइट का यहाँ पे एक्सट्रीम, जैसे कि आप देख सकते हो इलेक्ट्रो 1.2 मिलता है। पिछले अपडेट में हमें जो है देखने को मिलता था यहाँ पे हाइपर ओसी का, मून लाइट का ही हाइपर ओसी था, लेकिन इस बार एक्सट्रीम है। और अगर हम चलते हैं यहाँ पे सेटिंग में कनेक्शन के अंदर, तो कास्ट का बग अभी भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन के अंदर, तो यहाँ पे सुपर वॉलपेपर के अंदर अगर हम चलते हैं मतलब अपने वॉलपेपर के अंदर, तो यहाँ पे सुपर वॉलपेपर पिछले अपडेट में रिमूव किया गया था। नोटिफिकेशन के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे आपको जो है नेचर मिक्स, जैसे कि दो साउंड न्यू मिलते हैं नेचर मिक्स के अंदर, जो कि यहाँ पे साउथ वेस्ट चाइना हो गया, सेकंड आपका आइसलैंड, ये दो ऑप्शन आपको न्यू देखने को यहाँ पे साउंड पे मिल जाते हैं। और यहाँ पे हमारा जो थीम स्टोर है, थीम स्टोर फिलहाल आपका यहाँ पे चाइनीज में ही देखने को मिलेगा अभी भी, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, जैसा था उसी तरीके से रहने वाला है। ऑलवेज ऑन के अंदर चलते हैं इन लॉक स्क्रीन में, तो ऑलवेज ऑन आपका बिल्कुल फिक्स है। पिछले अपडेट में भी आपको बताया था इस चीज़ के बारे में कि ये बिल्कुल इसी तरीके से काम कर रहा है। तो आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ एक बार कि ये जो है बिल्कुल फिक्स मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती। आप जो है आराम से ऑलवेज ऑन यूज़ कर पाओगे बिना किसी प्रॉब्लम के। ये जो है अच्छी तरीके से काम कर रहा है, तो एक काफ़ी अच्छी बात है, आराम से डाउनलोड करके आप सेट कर पाओगे। नीचे आपको नॉर्मली बाकी सेटिंग्स मिलने वाली जैसे कि पहले थी, इनमें कोई भी चेंजेस हमें नहीं मिलता है। अगर हम यहाँ पे चलते हैं डिस्प्ले के अंदर, तो यहाँ पे आपको अभी भी रीडिंग मोड कलर का बग मिलता है, लेकिन आप डिस्प्ले कलर कैलिब्रेशन जो कि Whyred Parts में है उससे आप यूज़ कर पाओगे। एंड रिफ्रेश रेट फिलहाल फन के लिए दिया गया है। और नीचे आपको अलाउ ऑल रोटेशन भी मिल जाता है। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे आपका ऑलमोस्ट सभी सेटिंग सेम मिलने वाली है। साउंड इफेक्ट के अंदर आपका MIUI Sound Enhancer यहाँ से काम नहीं करेगा। Whyred Parts के अंदर से जो है आपको Dirac Sound इनेबल करना पड़ेगा, वहां से आप आराम से यूज कर पाओगे, जिसका आपको आगे मैं बता दूंगा। And notification and control centre में आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलता। स्टेटस बार भी आपका पहले की तरह ही है। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं अपने होम स्क्रीन में, तो ये पिछले अपडेट में ही आपका जो है यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन का जो ऑप्शन है यहाँ पे ऐड किया गया था, जिसके बारे में मैं बताया भी था आपको कि यहाँ पे जो है फिलहाल हमारा पिछले अपडेट में हल्का सा Animation लैग था, लेकिन यहाँ पे इस बार आपका काफ़ी स्मूथ हो चुका है ये।
और इस अपडेट में आपको इंप्रूवमेंट जरूर देखने को मिल जाती है। इसका ऐप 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 Animation हो गया और ऐसे भी आपका जो है काफ़ी स्मूथ इस बार है। और यहाँ पे स्वाइप अप गूगल असिस्टेंट भी आपका काम करता है और साथ साथ ओके गूगल भी आपका बिल्कुल फिक्स यहाँ पे मिल जाता है, तो आप इसका भी जो है यूज़ कर पाओगे। एंड बाकी सभी ऑप्शंस आपके नॉर्मल मिल जाते हैं, अरेंज आइटम इन रिसेंट भी आपको मिल जाता है। वहीं पे अगर हम यहाँ पे चलते हैं अपनी सिक्योरिटी के अंदर, तो सिक्योरिटी के अंदर फिंगरप्रिंट काम करता है, लेकिन फेस अनलॉक की बात करें तो काम तो करता है, लेकिन अभी फिलहाल अगर आप ऐड करने जाओगे फेस अनलॉक को तो यहाँ पे एक आपको वार्निंग मिलता है, जो कि सच भी है। यहाँ पे आपको एक तरीके से आपको वार्निंग दे देता है अपनी तरफ से कि मतलब कि फेस अनलॉक जो है पूरी तरीके से सिक्योर नहीं होता, जैसे कि आपका पासवर्ड, पैटर्न, ये सारी चीज़ें फिंगरप्रिंट जो है सिक्योर होती है, लेकिन फेस अनलॉक उस तरीके से सिक्योर नहीं होता। आप अगर आप पिक्चर कोई दिखा के आपका अनलॉक भी कर सकता है तो ये जो है सिक्योर नहीं, बस उसका एक वार्निंग आता है, बाकी आपके ऊपर आप आराम से यूज़ कर सकते हो, बस ये अपनी तरफ से एक वार्निंग दे देता है ये, बस बाकी आप आराम से यूज़ कर पाओगे, ये वर्किंग है, तो यहाँ पे आपको दिक्कत नहीं मिलती है। अगर हम बैटरी की बात करते हैं तो बैटरी बैकअप आपका बिल्कुल पहले की तरह रहने वाले रहने वाला है, ज़्यादा कुछ फर्क नहीं। हालांकि आपको जो है चार्जिंग आप लगाते हो तो यहाँ पे थोड़ी सी आपको जो है यहाँ पे हीटिंग इशू ज़रूर देखने को मिल जाती है। इसमें 2.46 गीगाहर्ट्ज़ आपको मिलता है यहाँ पे। एंड यहाँ पे हमारा ऐप्स के अंदर आपका ऐपलॉग की बात करें तो इस बार ऐपलॉग में आप देखोगे ब्लर जो है ये आपको न्यू देखने को यहाँ पे मिल जाता है। यही ब्लर आपका जो है यहाँ पे जैसे कि ऐपलॉग किसी पे लगा रखे हो दिखा दो तो आप देख सकते हो यहाँ पे इस तरीके से जो है Blur Effect आपको न्यू देखने को मिलने वाला है इस बार, जो कि इस अपडेट में ऐड किया गया है इसमें। तो ये आपको न्यू देखने को मिलेगा किसी भी ऐप में अगर आप लगाते हो सिक्योरिटी ऐप लॉक तो आपको यहाँ पे ब्लर जो है इस तरीके से मिल जाता है। और एडिशनल सेटिंग्स के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे हमारा जो है ये लैंग्वेज कौन कौन सी मिलती है, तो लैंग्वेज बिल्कुल सेम है पहले की तरह, इंडोनेशियन लैंग्वेज भी अवेलेबल है तो ये आपको मिल जाएगी। रीजन आप आराम से चेंज कर पाओगे, बाकी के ऑप्शन तो आपको सेम मिलने वाले, कोई चेंजेस नहीं है। स्क्रीन टाइम के अंदर आपका यहाँ पे फोकस मोड मिल जाता है। और अगर हम बैक करते चलते स्पेशल फीचर्स के अंदर तो यहाँ पे आपका गेम टर्बो मिल जाता है, वीडियो टूल बॉक्स एंड बाकी सारे ऑप्शंस भी सेम ही है। बाहर भी आपको ऑलमोस्ट सेम मिल जाता है, कोई चेंजेस नहीं है। अगर हम चलते हैं यहाँ पे अपने कंट्रोल सेंटर की तरफ तो ये फिलहाल Android 11 में जैसा मिलता है उसी तरीके से आपको मिलने वाला है सारी चीज़ें। बस यहाँ पे आपका Dirac Sound भी दिया गया है, सब Whyred Parts भी है, एफपीएस इन्फो भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो है पिछले अपडेट में ऐड की गई थी, इनके बारे में आपको पिछले अपडेट में बताया था, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको जो है नीचे मिल जाता है कलर कैलिब्रेशन, आप जिसका यूज़ कर पाओगे, एफपीएस इन्फो काम करे, स्पेक्ट्रम प्रोफाइल मिल जाता है। और अगर हम नीचे चलते हैं तो यहाँ पे आपको स्मार्ट चार्जिंग मिल जाता है, थर्मल का ऑप्शन दिया गया है, साथ साथ क्लियर स्पीकर भी दिया गया है, कैमरा मोड भी दिया गया है। और यहाँ पे आपका Dirac Sound है जो कि वर्किंग मिल जाता है फुल्ली। और नीचे आपको यूएसबी फास्ट चार्ज मिल जाता है। इसके बारे में पूरी डिटेल्स में पिछले वीडियो में आपको बताया था। एंड वॉल्यूम पैनल आपका यहाँ पे जो है कुछ इस तरीके से मिल जाता है, बिल्कुल लेटेस्ट है। पावर मेन्यू भी आपको लेटेस्ट ही मिलता है, इसमें कोई दिक्कत हमें नहीं मिलती है। और यहाँ पे ऐप ओपनिंग की बात करें तो पिछले अपडेट से आपको ज़रूर यहाँ पे बेटर एंड इम्प्रूव के साथ देखने को मिल जाता है। ये अपडेट जो है आपको पिछले अपडेट से बेटर मिल जाता है, यहाँ पे स्मूथनेस आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पे मिल जाती है। और रैम की बात करें तो रैम आपका ऑलमोस्ट सेम रहने वाला है। यहाँ पे पिछले अपडेट में 1.5 जीबी था, यहाँ पे 1.4 है, लेकिन इसमें भी जो है 1.5 तक आ जाता है कभी कभार।
तो ये जो है सेम ही है। और अगर हम यहाँ पे चलते हैं अपने ऐप बोल्ट की तरफ तो ये बिल्कुल लेटेस्ट है, इसमें हमें कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलती है, बिल्कुल आपका लेटेस्ट है। कैमरे में आपको इस अपडेट में कोई भी चेंजेस नहीं मिलता, जैसा पहले तो उसी तरीके से कैमरा है। और अगर आप गूगल कैमरा यूज़ करते हो तो आराम से यूज़ कर पाओगे, इसमें फिलहाल हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिलती है, आराम से आप जो है इसे यूज़ कर पाओगे। बाकी ये Xiaomi EU बेस्ड सभी रोम में गिफ्ट दो मिल रहे हैं, जिनको आप अपने हिसाब से अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। तो ये Xiaomi EU सभी वेस्ट में जो है आपको मिलेंगे। एंड यहाँ पे हमारा जो प्ले स्टोर है ये बिल्कुल आपको सर्टिफाइड मिल जाता है, तो यहाँ पे फिलहाल हमें कोई भी दिक्कत नहीं मिलती है। सेफ्टी नेट पास है, बैंकिंग ऐप आप आराम से यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। और अब हम यहाँ पे बैक करते हैं और यहाँ पे फिलहाल गैलरी तो आपका बिल्कुल लेटेस्ट है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर टूल में चलते हैं तो एफएम आपका काम कर रहा है। स्क्रीन रिकॉर्डर के अंदर आपकी जो सेटिंग्स पिछले अपडेट में थी वही सारी सेटिंग्स मिलने वाली है। एंड 105 Mbps तक का 105 Mbps and यहाँ पे फ्रेम रेट हमारा 90 Fps अनलॉक मिल जाता है। और कॉलिंग के अंदर हमारा यहाँ पे वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल का बग अभी भी आपको मिल जाता है। यहाँ पे Bluetooth Audio आपका बिल्कुल फिक्स हो चुका है यहाँ पे। और यहाँ पे वो वाईफाई आइकन जो है आपको फिलहाल यहाँ पे शो होता हुआ देखने को मिलेगा इस अपडेट में, लेकिन ये जो है काम नहीं कर रहा। और यहाँ पे बैकग्राउंड ब्लर भी आप देखोगे कॉलिंग का, तो इस बार आपको जो है ब्लर के साथ अलग देखने को बिल्कुल ब्लर इफेक्ट देखने को मिलता है न्यू। और प्रॉक्सिमिटी सेंसर अभी भी इसका बग मिलता है, लेकिन इसके बारे में पिछले वीडियो में बताया था किस तरीके से आप जो है इसे फिक्स करके यूज कर पाओगे। एंड नेक्स्ट हम बात करें टू टू स्कोर के बारे में तो one lakh fifty six thousand nine hundred forty मिलता है, जो कि आपका पिछले अपडेट के आसपास ही है। पिछले अपडेट में 1,58,000 था, यहाँ पे 56 है, तो ऑलमोस्ट सेम है, ज़्यादा कुछ फर्क नहीं। अगर आप रिबूट करके अगेन टेस्ट करोगे तो उसके आसपास भी फिर से मिल जाएगा। तो ये जो है ऑलमोस्ट सेम है पिछले अपडेट की तरह स्कोर। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे गेम टर्बो के बारे में तो यहाँ पे Voice Changer आपका इंप्रूव हुआ और ये बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है। पहले भी काम करता था लेकिन अभी भी जो है आपका अच्छे तरीके से काम कर रहा है और कोई भी दिक्कत आपको नहीं मिलती है। अगर हम चलते हैं यहाँ पे ग्राफिक की तरफ तो स्मूथ पे 90 परसेंट अनलॉक मिल जाता है, बैलेंस पे हाई और एचडी पे हमें हाई अनलॉक मिल जाता है। हम यहाँ पे स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे फिलहाल खेलेंगे और आपको यहाँ पे बताने वाले हैं कि इसकी जो पबजी परफॉर्मेंस इस अपडेट में कैसी है। तो अगर हम बात करें इसके पबजी परफॉर्मेंस के बारे में तो पिछले अपडेट से जरूर आपको जो है यहाँ पे बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। यहाँ पे स्मूथ ने जो है पिछले अपडेट से बेटर है। तो अगर आपके मन में कोई सवाल है कि मैं पिछले अपडेट से इस अपडेट में आ जाऊं कि नहीं, अभी अब उसी में रुकूं, तो मेरी तरफ से आराम से आप जो है इस अपडेट पे भी शिफ्ट हो जाओ, क्योंकि जो है पिछले अपडेट से आपको ज़रूर यहाँ पे जो है बेटर देखने को मिल जाता है। हालांकि यहाँ पे थोड़ी सी आपको हीटिंग इशू ज़रूर देखने को मिलेगी, तो ये चीज़ जो है यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि पिछले अपडेट में भी इस चीज़ के बारे में बताया था। बाकी यहाँ पे इसकी बैटरी बैकअप तो फिलहाल आपको पहले की तरह मिलती है, कोई फर्क नहीं है पिछले अपडेट और इस अपडेट में ज़्यादा कुछ आपको कुछ भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है, ऑलमोस्ट सेम ही है। बस यहाँ पे आपका हीटिंग इशू पिछले अपडेट में भी था और इस अपडेट में भी आपको उसी तरीके से देखने को मिल जाता है। तो ये जो है सारी चीज़ें आपको मिलती है। बस यहाँ पे आपका परफॉर्मेंस इंप्रूव मिल जाता है, साथ साथ आपका यहाँ पे बैकग्राउंड जो कि ब्लर आप देखोगे तो कुछ कुछ जगह जो है ब्लर थोड़ा सा आपका इफेक्ट आपको चेंज मिल जाता है। तो यही सारी चीज़ें थी जो कि हमें यहाँ पे न्यू देखने को मिल जाते हैं और इंप्रूवमेंट जो है देखने को मिलता है। तो इंप्रूवमेंट जरूर हुआ इस अपडेट में। तो बस यही सारी चीज़ें थी आज की इस वीडियो में। और अगर आपको इंस्टॉल करना है इस रोम को तो इसके फर्स्ट बिल्ड में Installation बताया था, जिसको मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, तो आप देख लेना Installation उसमें। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर दीजिए, ताकि जब भी मैं अगले वीडियो अपलोड करूँ आप सभी को नोटिफिकेशन मिल जाए। और डेविल वाली जो रोम थी MIUI की, उसके लिए Comment करके ज़रूर बता देना कि आपको जो है आज रात तक चाहिए फिर कल मॉर्निंग में, तो आप जो है Comment करके बता देना।
Thanks for watching.